मैं मनीष टंडन, सर्किल हेड एचडीएफसी बैंक, Varanasi मंडल देखता हूँ।
सर, आप Varanasi से हैं, यहाँ के लोकल हैं, तो आपको कितना विकास बनारस में देखने को मिलता है? जिस तरह से लोग बोलते हैं कि 10 सालों में बनारस कितना बदला है, चाहे बात यहाँ के घाटों की करें, बनारस के विश्वनाथ कॉरिडोर की बात करें, तो कितना अंतर दिखता है आपको?
Varanasi का डेवलपमेंट तो फिनोमिनल रहा है पिछले दस सालों में। आ, मैं यहाँ पर दस सालों से लगभग पोस्टेड हूँ। मैं ऐसे मैं बिलोंग तो प्रयागराज से करता हूँ, बट दस सालों से मैं यहाँ पोस्टेड हूँ, तो मैं देख रहा हूँ। जो एयरपोर्ट यहाँ से जो हम एयरपोर्ट जाते थे तो आप मान के चलिए कि शुरू शुरू में लगभग कभी कभी डेढ़ दो घंटा लग जाता था। अब यहाँ से एयरपोर्ट लगभग पैंतालीस मिनट में हम लोग पहुँच जाते हैं। और वो एयरपोर्ट की जो रोड है वो एक्सटेंड हो गई है जौनपुर और आगे लखनऊ तक। तो इस बार मैं लखनऊ यहाँ से गया हूँ तो मैं पाँच घंटे सवा पाँच घंटे में लखनऊ पहुँच गया था जौनपुर सुल्तानपुर वाली रोड से। So that development has been phenomenal of Varanasi. और रही बात घाटों की, जैसे आपने कहा, तो घाट भी बहुत सुंदर हो गए हैं। और बनारस ने अपनी जो कल्चर है बनारस का, कहा जाता है it is the older than the history Varanasi, so वो कल्चर भी मेंटेन किया है Varanasi ने अपना। और घाट आज भी वैसी, आज बहुत सुंदर हो गए हैं घाट। और घाटों में जो सुबह है बनारस, घाट संध्या, ये सब जो फंक्शंस बनारस से हुए हैं, और तो उसकी भव्यता और बढ़ गई है। घाटों की, गंगा आरतियों की भव्यता और बढ़ गई है। तो इस तरह से देखा जाए तो बनारस की भव्यता और ये रुद्राक्ष सेंटर जो आपने जो सिगरा में बना है, उससे भी बनारस की भव्यता बहुत बढ़ी है। और बनारस की सफाई बहुत अच्छी हो गई है। अगर आप देखिए तो स्मार्ट सिटी में Varanasi has been rated one of the best cities in the country, so that shows the development of Varanasi.
Vishwanath Dham की बात करें, यह हमेशा से खासियत रहा है, बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक है विश्वनाथ धाम, और उसका विस्तारीकरण वर्तमान में हो चुका है, तो उसके बारे में क्या कहेंगे कि पर्यटन को इससे कितना बढ़ावा मिला है, विश्व में कैसे उभर के ये चीज़ें आ रही हैं?
अ, अभी कोविड की वजह से आप देखें कि बहुत फॉरेन टूरिस्ट तो अभी नहीं आ रहे हैं, बट जब आएंगे तो आप देखिएगा कि I think highest tourism Varanasi में होगा। uh, आज मैं सुबह से वहाँ था तो मुझे लगता है लगभग पाँच लाख से ऊपर लोगों ने आज दर्शन किया होगा, या शाम तक कर लेंगे। I think the figure should cross five lakh. And जिस हिसाब से भीड़ है और जिस हिसाब से इंतज़ाम है उस कॉरिडोर में, और जो भव्यता है वो किसी से छुपी नहीं है। और जो अधिकारीगण हैं, चाहे वो कमिश्नर हो, चाहे वो डीएम हो शहर के, चाहे वो काशी विश्वनाथ जी के जो सीईओ हैं, वो रात रात भर वहाँ पर रहकर पूरा कायदे से उसको मेंटेन कर रहे हैं और कोई भी दिक्कत नहीं हुई। ये अपने आप में दिखाता है कि कितना अच्छा है। और जो भव्यता की हम लोग बात कर रहे हो, जिस हिसाब से एक्सपेंशन हुआ है, पाँच लाख लोग उस जगह पर आ जाए और पता भी ना लगे और आराम से दर्शन करके निकल जाएं, ये अपने आप में प्रशासन को बहुत बहुत बधाई का पात्र है प्रशासन कि उन्होंने इस तरह से इस चीज़ को डेवलप किया।
सात मार्च को बनारस में इलेक्शन है, जिसे कि कहा जाता है कि भारत का सबसे बड़ा त्यौहार है, लोकतंत्र का त्यौहार है, जिसमें कि जनता खुद से अपना प्रतिनिधि चुनती है और वो जनता की सेवा करते हैं। तो इसके लिए आप लोगों से क्या अपील करेंगे सात मार्च के लिए?
सात मार्च के लिए तो मैं यही कहूँगा कि आदमी को ज़रूर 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 वोट देना चाहिए और अपने घर से निकलें और अपने मतों का अधिकार का प्रयोग करें। ये हमारा राइट है and everyone should go out and and do the voting. And Banaras को सबसे ज़्यादा I think अस्सी परसेंट वोटिंग से अस्सी परसेंट से ऊपर वोट बनारस का होना चाहिए और यूपी में हाईएस्ट नंबर दिखना चाहिए, बनारस में सबसे हाईएस्ट वोटिंग हुई, ये मेरी सबसे प्रार्थना है।